Hi friends, welcome back to FamousDishes. This is Kavya. तो आज हम बनाने वाले हैं चिकन शमी कबाब। आइए चेक करते हैं इसके ingredients, उसके बाद उसकी recipe. अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो ज़रूर LIKE कीजिएगा। अगर अब तक आपने हमें SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SUBSCRIBE कीजिए। SUBSCRIBE के पास एक बेल आइकन है, उसे दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचे।
तो यहाँ मैंने लिया है 250 ग्राम Boneless Chicken. मैंने चिकन को छोटे छोटे इस तरह के पीसेस में काट लिया है। फिर मैंने यहाँ लिया है 2 बड़े उबले हुए आलू, एक मैं यहाँ पर अंडा लूँगी। अगर बहुत छोटा अंडा है आप 2 ले सकते हैं, मैं यहाँ पर एक ले रही हूँ, एक काफ़ी है। 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, 2 से 3 हरी मिर्च कटी हुई, बारीक कटी हुई। फिर यहाँ पर मैंने कुछ धनिया और पुदीना भी लिया है, दोनों साथ में मैंने काट रखा है। पुदीना थोड़ा कम लेना है। 2 मीडियम साइज़ के जो प्याज है उसे मैंने बारीक काट लिया है। फिर हमने यहाँ पर लिया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 बड़ा चम्मच हम लेंगे लाल मिर्च पाउडर, फिर लेंगे हम 1 चम्मच Garam Masala. कुछ मैंने काली मिर्च को ऐसे कूट कर रखा है, कोर्सली ग्रेट किया है, आप चाहे तो उसका पाउडर भी ले सकते हैं। और नमक लेंगे हम स्वाद अनुसार। तो आइए चेक करते हैं हमारी recipe. सबसे पहले हम जो चिकन है उसे पका लेंगे। उसे हम कुकर में पकाएंगे ताकि वो अच्छे से गल जाए। उसके साथ साथ हम डालेंगे आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और 1 चम्मच हम डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च और थोड़ा सा हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। इसमें हमें बिल्कुल पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि चिकन जब पकेगा तो अच्छा खासा पानी उस छोड़ता है और उसी पानी में ये पकेगा। इसे हम लगभग 4 से 5 विसल तक पकाएंगे ताकि ये अच्छे से गल जाए। कुकर में 4 से 5 विसल तक इंतज़ार करेंगे। जब तक हमारा चिकन पक रहा है तब तक हम जो उबले हुए आलू है उसे मैश कर लेंगे। एक फोक की मदद से आप उसको मैश कर सकते हैं या फिर पोटैटो मैशर की मदद से आप उसको मैश कीजिए। अच्छे से मैश कीजिए ताकि कोई लम्स फॉर्म ना हो, कोई टुकड़े बच ना जाए। तो अच्छे से उसे मैश करना है हमें। इस बात का ध्यान दीजिए कि जो उबले हुए आलू हैं अच्छे से पके हुए हो, अंदर से अच्छे से पके हुए हो, कच्चे ना रह जाए। और उसके साथ साथ हम प्याज को फ्राई कर लेंगे। मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है कढ़ाई में और हम जो प्याज है उसे भून लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक हमें उसे भूनना है। जब हम प्याज भून कर डालेंगे तो उसका बहुत अच्छा एक फ्लेवर आता है कबाब में। अगर आप कच्चा प्याज इस्तेमाल करेंगे तो वो टेस्ट नहीं आएगा जितना आप भुने हुए प्याज के इस्तेमाल से कबाब बनाएंगे तब आएगा। तो हम इसे अच्छे से भून लेंगे और इसके साथ साथ हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और उसे अच्छे से भूनना है ताकि जो कच्चा स्मेल है वो निकल जाए। एक कच्चापन जाने तक हम इसे धीमे आंच में अच्छे से भून लेंगे।
अब देख सकते हैं एक अच्छा कलर आ चुका है। अब प्याज में अच्छे से भुन चुके हैं प्याज, बहुत ज़्यादा तेल की इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। मैंने गैस ऑफ कर लिया है, इसे हम साइड में निकाल कर रख लेंगे और हम अब चिकन चेक कर लेते हैं। पूरा विसल गया है। आप देख सकते हैं काफ़ी पानी छोड़ा है चिकन ने और चिकन भी अच्छे से पक चुका है। अभी चिकन पक चुका है बिल्कुल। अब हम जो पानी है उसको वेस्ट नहीं होने देंगे, उसी में उसे हाई फ्लेम में रखकर रिड्यूस कर लेंगे ताकि चिकन जो है उसमें सोक हो जाए। पूरा ड्राई हो चुका है अभी चिकन। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे एक फोक की मदद से इस तरह से श्रेड कर लेंगे। चिकन अच्छे से पका हुआ होने की वजह से जल्दी श्रेड हो चुका है। अब एक मिक्सर जार में हम इसे डालेंगे और इसे ढककर अब हम इसे 2-3 बार पल्स करके निकाल लेंगे। कोर्सली हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। आप देख सकते हैं ज़्यादा नहीं करना है, बस 2-3 बार पल्स करेंगे तो ऐसे हो जाएगा। तो अच्छे से श्रेड हो चुका है, इवनली श्रेड हो चुका है हमारा चिकन। अच्छा मिन्स चिकन हमारा रेडी है। अब मैं जिसमें मैंने पोटैटो मैश कर लिया था उसी में चिकन ऐड कर लेंगे। इसके साथ साथ हम इसमें डालेंगे फ्राइड अनियंस और इसमें जाएगा कटी हरी मिर्च, कटा हुआ धनिया और पुदीना के पत्ते, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक। नमक हमने चिकन में ऑलरेडी डाला है। 1 बड़ा चम्मच हम डालेंगे Garam Masala और इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है। सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें अच्छे से मिक्स करना है। हाथ का इस्तेमाल करते हुए आप इसे अच्छे से मिक्स कीजिएगा। इसमें बिल्कुल पानी का इस्तेमाल हमें नहीं करना है, नहीं तो अगर कबाब मशी हो जाएंगे तो आपको उसे रोल करने में मुश्किल हो जाएगी, फ्राई करने में भी मुश्किल हो जाएगी, ऑयल भी काफ़ी ज़्यादा सोख लेगा। तो आप देख सकते हैं सारे इंग्रेडिएंट्स को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। एक डो के जैसा ये फॉर्म हो चुका है। अब हमारा जो कबाब मिक्सचर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे रोल कर लेंगे कबाब के शेप में। आपको जो शेप पसंद हो आप उस शेप में इसे रोल कर सकते हैं। नॉर्मली हम इस तरह का एक पैटीज़ का शेप बनाते हैं, कबाब का शेप बनाते हैं। मैं उसी तरह एक सर्कल में शेप बनाऊंगी। आप चाहे तो उसे ओवल शेप में भी बना सकते हैं, आपकी इच्छा अनुसार आप उसे शेप दे सकते हैं। तो आप साइड से भी इसे प्रेस कीजिएगा ताकि वो फटे नहीं। तो मैंने जो साइड से भी इसे प्रेस कर लिया है। इस तरह का एक कबाब तैयार है। इसी तरह बाकी के सारे कबाब आपको तैयार करने हैं।
तो हम सबसे पहले सारे कबाब रेडी करेंगे, उसके बाद हम फ्राइंग प्रोसेस में जाएंगे। तो साइड से भी इसे इस तरह से प्रेस कीजिए ताकि वो फट ना जाए साइड से। तो हमारे जो कबाब बिल्कुल तैयार है। अब हम एक एग लेंगे और उसे फेंट लेंगे। थोड़ा सा नमक इसमें ऐड करते हुए, आप चाहे तो थोड़ा Black pepper powder भी ऐड कर सकते हैं अगर चाहे तो। इसे अच्छे से बीट कीजिए। एक फ्राइंग पैन में मैंने ऑयल गरम करने रख दिया है। ऑयल गरम होते ही हम एक कबाब लेंगे और उसे एग के मिक्सचर में इस तरह से डिप कर लेंगे। दोनों तरफ से अच्छे से इसे कोट करके हम शैलो फ्राई कर लेंगे। कबाब को धीमे आंच में रखना है आपको। अगर आप हाई फ्लेम में या मीडियम फ्लेम में भी रखें तो वो जल जाएगा, क्योंकि एग की कोटिंग जल्दी से जल जाती है, इसलिए बहुत ध्यान से आपको लो फ्लेम में रखते हुए इसे शैलो फ्राई करना है। आपकी कढ़ाई के हिसाब से, आपके पैन के हिसाब से आप लगभग 5 से 6 कबाब्स एक साथ बना सकते हैं। तो सारे कबाब को इस तरह से एग के मिक्सचर में हमें कोट करना है और शैलो फ्राई करना है। हमें इसमें कुछ पकाना नहीं है, इसलिए जल्दी फ्राइंग प्रोसेस बहुत जल्दी हो जाता है। बस 2 से 3 मिनट में हमें इसे फ्राई करके निकाल लेना है। एक 45 सेकेंड्स 1 मिनट के बाद आप उसे टर्न कर सकते हैं दूसरी तरफ में, ताकि ये दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए। तो आपको जिस तरह का फ्राई कोटिंग पसंद है उस तरह से, अगर आपको बहुत ज़्यादा ब्राउन पसंद है तो उसके हिसाब से आप उसे फ्राई कर सकते हैं। तो मैं इसे पलट दूंगी, एक तरफ से वो हो चुका है, दूसरे तरफ हम पलट देंगे उसे। जैसे मैंने कहा था इसे लो फ्लेम में ही आपको फ्राई करना है, नहीं तो वो फट से जल जाएगा, क्योंकि जो एग की कोटिंग है वो जल्दी से जल जाती है, इसलिए ज़रा ध्यान से फ्राई कीजिएगा। अगर वो जल गया तो उसकी टेस्ट, वो टेस्ट नहीं मिल पाएगा, टेस्ट उसका ख़राब हो जाएगा। कुछ देर बाद आप दूसरी तरफ भी इसे पलट सकते हैं। अगर आपको और ज़्यादा जिस तरह की आपकी क्रिस्पीनेस चाहिए, आपको जिस तरह का आपको रोस्टिंग चाहिए, उसके हिसाब से आप उसे फ्राई कीजिएगा। तो मेरे घर में काफ़ी लोगों को थोड़ी क्रिस्पी कोटिंग पसंद है, थोड़ी ब्राउनिश कोटिंग पसंद है, इसलिए मैं थोड़ा और उसे फ्राई कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल रंग आ चुका है कबाब में, बहुत ही ब्यूटीफुल रंग आ चुका है। अंदर से काफ़ी, बाहर से काफ़ी क्रिस्पी लग रहा है, अंदर से उसी तरह से सॉफ्ट और काफ़ी जूसी है।
तो अभी जो है कबाब बिल्कुल फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे साइड में निकाल लेंगे ताकि जो एक्सेस ऑयल है निकल जाए। तो साइड साइड में निकाल कर हम उसे एक टिश्यू टॉवल में या टिश्यू पेपर में निकाल लेंगे, जो उसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। इसी तरह आपको बाकी के जो कबाब है उसे फ्राई करना है और एग के मिक्सचर में आपको उसको कोट करना है और उसे शैलो फ्राई करना है बिल्कुल लो फ्लेम में। और बीच बीच में आपको उसको टर्न करना है ताकि इसकी जो अच्छी सी क्रिस्पी और ब्राउन कोटिंग मिल जाए। ये एक बहुत ही टेस्टी starter recipe है। अगर आपके घर में कोई ओकेजन है, कोई पार्टी है, कोई मेहमान आ रहे हैं, आप इसे झटपट से बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग भी नहीं है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। आपके वैल्यूबल कमेंट शेयर कीजिए। इसे चटनी और प्याज के साथ एंजॉय कीजिए, बहुत ही यमी है। I hope आपको ये recipe पसंद आई हो। प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर अब तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching. Bye bye.